नमस्कार मेरे मित्रों, मैं ankit kesharwani आपका अपने इस YouTube channel ankit the Kesharwani में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, modicare का नया लॉयल्टी प्रोग्राम आने के बाद एक क्वेश्चन आपके मन में सबसे ज़्यादा आ रहा है, क्या लॉयल्टी कूपन को रिडीम करने के लिए आपको 1000 रुपये का सामान खरीदना पड़ेगा? जैसा कि आपको पता है कि अभी तक जो नवंबर महीने तक है, अगर आपको modicare के लॉयल्टी कूपन को रिडीम करना होता था तो आपको 1000 रुपए की शॉपिंग करने के बाद ही वो कूपन दिखता था। अगर आप 1000 की शॉपिंग नहीं करेंगे तो वो कूपन, लॉयल्टी कूपन नहीं जनरेट होता था। लेकिन दिसंबर 2022 से modicare ने लॉयल्टी प्रोग्राम को चेंज कर दिया है, जिसमें अब आपको 6 महीने बाद 7वें महीने का सामान फ्री मिलेगा और एक साल बाद आपको 2 और महीने का सामान फ्री मिलेगा। मतलब एक साल में टोटल कंपनी 3 महीने का सामान आपको फ्री दे रही है। ये बात आपको पता होगी। लेकिन अब modicare ने यहाँ पे बदलाव किया हुआ है। क्या बदलाव किया है वो जान लीजिए। पहला बदलाव ये हुआ है कि आपका जब भी 6 महीने बाद लॉयल्टी कूपन जनरेट होगा, बड़े ध्यान से सुनिएगा, 6 महीने बाद जब भी लॉयल्टी कूपन आपका जनरेट होगा तो उसे रिडीम करने के लिए आपको एक भी रुपए की एक्स्ट्रा शॉपिंग करने की जरूरत नहीं है। बड़े ध्यान सुनिएगा, 1000 रुपए की शॉपिंग करना अब जरूरी नहीं है, मैंडेटरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है। हाँ, एक चीज कंपलसरी है कि जितने रुपए का कूपन आपका बना है उससे 1 रुपए ज्यादा आपका प्रोडक्ट का अमाउंट होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे आपका 3000 रुपए का कूपन बना हुआ है तो आपको सामान कम से कम 3001 रुपए का खरीदना, मतलब 3001 रुपीज का आपको प्रोडक्ट खरीदना पड़ेगा। Then you can redeem your loyalty coupon. अगर आपने एग्जैक्ट 3000 रुपीज रखा तो लॉयल्टी कूपन रिडीम नहीं होगा। एक चीज समझ में आई। दूसरी चीज याद रखिएगा, मान लीजिए आपका कूपन 3000 रुपीज का जनरेट हुआ है और आपने 4000 रुपीज का प्रोडक्ट अपने बकेट में रख लिया और फिर जब आप पेमेंट पेज पे जा रहे हैं, you are applying 3000 rupees loyalty coupon, मतलब 3000 रुपीज का लॉयल्टी कूपन आपने अप्लाई कर दिया और 1000 रुपए का जो एक्स्ट्रा आपका सामान पड़ा हुआ है उसका आपको पेमेंट करना पड़ेगा। अब जब आपने अगर 1000 रुपए एक्स्ट्रा जो आपने सामान ऐड किए हुए हैं उसका आप जो पेमेंट करोगे, उस 1000 एक्स्ट्रा सामान का कंपनी कोई भी बीवी एंड पीवी नहीं देगी। लॉयल्टी कूपन आपको रिडीम करते वक्त आपको पता है कि कोई भी बीवी पीवी नहीं मिलता है, लेकिन लॉयल्टी कूपन को रिडीम करते वक्त आप जो भी एक्स्ट्रा सामान ऐड करोगे you will not get any BV PV। बड़े ध्यान से सुनिएगा, गलती से ऐसा मत कर लीजिएगा, फिर आप कस्टमर केयर को कॉल करोगे, अरे सर मुझे पता नहीं था। तो ये चीज़ जान लीजिएगा, उतना ही सामान ऐड करिए जितना आपको लॉयल्टी कूपन है, उससे 5-10 रुपए ज़्यादा का प्रोडक्ट ऐड करके अपने लॉयल्टी कूपन को आप रिडीम कर लीजिएगा। यहाँ तक क्लियर हुआ? चलिए तीसरी बात मैं आपको बता देता हूं जो आपका जानना जरूरी है, कोई नहीं बताएगा आपको। जब भी आपका लॉयल्टी कूपन जनरेट होगा, बड़े ध्यान सुनिएगा, जब भी आपका लॉयल्टी कूपन जनरेट होगा तो जो लॉयल्टी कूपन की वैलिडिटी होगी वो आपका 6 महीने तक रहेगा। और वो 6 महीना जिस महीने लॉयल्टी कूपन आपका जनरेट होगा उस महीने को इंक्लूड करके, मान लीजिए दिसंबर में आपका लॉयल्टी स्टार्ट हुआ और आपका 6 महीने जून में पूरा हो गया, एग्जाम्पल के तौर पे मई में पूरा हुआ या जून में पूरा हुआ, तो जून में अगर आपका 6 महीने पूरा होता है तो 15 जुलाई 2023 को आपका कूपन जनरेट होगा। 6 महीने जिस भी मंथ कंप्लीट होगा उसके अगले 15 दिन बाद आपका कूपन जनरेट होगा और वो आपका पहला महीना माना जाएगा। तो अगर जुलाई में आपका कूपन जनरेट हुआ तो 6 महीने आप जोड़ लो, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, दिसंबर में वो आपका कूपन एक्सपायर कर गया है। और किसी भी वजह से अगर आपने उस लॉयल्टी कूपन को रिडीम नहीं किया है तो आप कभी भी एक्सपायर होने के बाद उसका इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो बड़े ध्यान रखिएगा, जब भी आपका लॉयल्टी कूपन जनरेट होता है आप उसको 6 महीने के अंदर जरूर यूज़ कर लीजिएगा ताकि आपका कोई नुकसान ना हो। यहां तक बात समझ में आई आपको? आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन रह गया हो तो आप मुझे बता दीजिएगा। इसके अलावा एक चीज मैं आपको और बता देता हूं जो आपको पता होना चाहिए और आप जान लीजिए कि लॉयल्टी कूपन जनरेट करने के लिए आपको हर महीने शॉपिंग करना पड़ेगा मिनिमम 1800 रुपए का। बड़े ध्यान सुनिएगा, मिनिमम 1800 रुपए की आपको हर महीने शॉपिंग करना पड़ेगा। और 6 महीने बाद जब आपका कूपन जनरेट हो जाएगा तो 7वें महीने भी आपको मिनिमम 1800 रुपए शॉपिंग करना है। अब ये मत कहना कि सर 6 महीने का कूपन जनरेट हो गया तो आगे का हमने 7वें महीने की शॉपिंग नहीं की है। आपको अगर 12 महीने वाला लॉयल्टी प्रोग्राम का बेनिफिट लेना है तो लगातार आपको शॉपिंग करना पड़ेगा। एक भी मंथ आपने अगर ब्रेक कर दिया, 6 महीने बाद मान लीजिए आपने 7वें महीने ब्रेक कर दिया, तो जो एनुअल लॉयल्टी प्रोग्राम है आपका एक साल बाद आपको कंपनी 2 महीने का सामान फ्री देगी, वो नहीं मिलने वाला है। तो आपको एक भी महीने मिस नहीं करना अपना लॉयल्टी, नहीं तो आपका काफी नुकसान हो जाएगा। तो दोस्तों ये लॉयल्टी से जुड़ी वो सारी जानकारी है जो आपको पता होनी चाहिए और मुझे यकीन है कि आपको कुछ पता रही होंगी, कुछ नहीं पता रही होंगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा क्या क्या बातें आपको पता थी, क्या क्या बातें आपको नहीं पता थी। एक क्वेश्चन का मैं आपको और आंसर दे के जाता हूं, क्या 60 PV करना जरूरी है? लॉयल्टी कूपन पाने के लिए 60 PV का होना जरूरी है? तो आंसर है नो।
अब कंपनी का 60 पीवी का जो बेनिफिट है वो आपका अलग बेनिफिट चल रहा है, उसका लॉयल्टी से कोई लेना देना नहीं है। लॉयल्टी कूपन पाने के लिए कंपनी सिर्फ अमाउंट देख रही है, सिर्फ अमाउंट देख रही है कि या तो 1800 से 2500 के बीच हो या 2500 से ज्यादा हो। बड़े ध्यान सुनिएगा, 2500 से ज्यादा होगा तो आपका लॉयल्टी कूपन 100% जनरेट होगा, और 2500 अगर आप कम शॉपिंग करेंगे तो 80% का लॉयल्टी कूपन जनरेट होगा। कंपनी सिर्फ इतना ही चेक कर रही है, यहाँ पे कोई भी बीवी पीवी का झाम ताम नहीं है। तो समझ में आ गया आपको मोटा माटी कि लॉयल्टी प्रोग्राम आपका अब आपके लिए बेहतर हो गया है और भी बेहतर हो गया है। क्यों और बेहतर हो गया है? क्योंकि पुरानी लॉयल्टी में आपको सिर्फ 5000 रुपए तक का कैपिंग लिमिट मिलता था। बड़े ध्यान सुनिएगा, 5000 रुपए की कैपिंग लिमिट मिलती थी, लेकिन अब नए लॉयल्टी प्रोग्राम में आपकी कैपिंग लिमिट 7000 रुपीस का हो गया। 7000 रुपए की लॉयल्टी कूपन का मैक्सिमम लिमिट हो गया है। मतलब आप 7000 रुपए तक लॉयल्टी कूपन को पा सकते हैं। और ये जो लॉयल्टी कूपन जनरेट होगा ये आपके हर महीने जो शॉपिंग करोगे उसका एवरेज निकाला जाएगा। अगर आप इसकी एक सेपरेट वीडियो चाहते हैं जहां पे मैं आपको कैलकुलेट करके बताऊं कि किस केस में कितना लॉयल्टी कूपन बनेगा, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं एक दूसरी वीडियो बनाऊंगा जहां पे सरल शब्दों में मैं आपको सिखाऊंगा लॉयल्टी कूपन को कैलकुलेट करना। लेकिन यहां पे आपका एवरेज होके जो भी अमाउंट बनेगा वो आपके अकाउंट में आ जाएगा, जिससे आप अपना सामान खरीद सकते हैं। तो दोस्तों I hope मैंने सारे पॉइंट्स क्लियर कर दिए हैं, आपके सारे पॉइंट्स को कवर कर लिए हैं। अभी भी कोई भी क्वेश्चन छूट जा रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिएगा, क्योंकि मैं जल्द से जल्द चाहता हूं इस चैनल को और आगे बढ़ाने के लिए और ग्रो करने के लिए, और मुझे हिम्मत तभी मिलेगी जब आप अपना सपोर्ट बनाए रखेंगे, आप अपना प्यार इस चैनल पे बनाए रखेंगे। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।